ये वीडियो सेव करके रखें, मेडिकल emargency में बेहद काम आने वाला है। आपने देखा होगा कि रात में ही कई बार सर दर्द, पेट दर्द, डायरिया की प्रॉब्लम आती है, दांत दर्द होता है। कभी-कभी छोटे बच्चे अगर घर में हैं तो अचानक से रोके उठते हैं। तो ऐसी जब भी मेडिकल emargency आती है तो ऐसी सिचुएशन में रात में हमें कोई डॉक्टर्स भी अवेलेबल नहीं होते हैं, तो हमें कौन-कौन सी चीज़ें पता होनी चाहिए, ऐसे आठ इन्फॉर्मेटिव कुछ टिप्स मैं आपको बताऊंगी जो आपको बेहद काम में आएगी। तो चलिए डिस्कस करते हैं। Tip number one, diarrhoea dysentery, बार बार टॉयलेट जाना पड़ रहा है, अचानक से रात में ही प्रॉब्लम ज़्यादा क्रिएट होती है, तो ऐसे सिचुएशन में डॉक्टर्स भी अवेलेबल नहीं होते हैं, तो तुरंत बिल्कुल सिंपल सा घरेलू उपाय करना है। एक ग्लास रूम टेम्परेचर वाला पानी लेना है, उसमें दो पिंच नमक ऐड कर देना है, रेगुलर का जो भी यूज़ करते हैं, दो पिंच ही करना है, ज़्यादा नहीं। तीन स्पून शुगर ऐड कर देनी, इससे घोल लेना है, पी लेना है, तुरंत डायरिया की प्रॉब्लम क्लियर हो जाती है। फर्स्ट टाइम में ही रिजल्ट मिल जाता है। हर एक वन आवर के बाद तीन टाइम रेगुलर ये प्रयोग करना है तो पूरी तरह से ये प्रॉब्लम क्लियर हो जाती है। टिप नंबर टू, घर में अगर बिल्कुल छोटे बच्चे, चार पाँच महीने के बच्चे होते हैं तो रात में अचानक से कई बार रोके उठते हैं, हमें समझ में नहीं आता है कि इसका रीज़न क्या है। ऐसे सिचुएशन में बिल्कुल सिंपल सा घरेलू उपाय करना है। एक स्पून नॉर्मल पानी लेना है, उसमें एक चुटकी से भी कम हींग मिला देना है, उसे घोल लेना है, बच्चे को पिला देना है। ज़्यादातर गैस के कारण पेट दर्द होता है बच्चों का, तो इसके कारण रात में रोके उठते हैं। हींग का पानी जैसे भी आप इसे पिलाएंगे तो गैस पास हो जाता है, पेट दर्द कम हो जाता है, बच्चे आराम से सो जाते हैं। टिप नंबर थ्री, हम घर के रोज़ के काम करते हुए या फिर छोटे बच्चे जो होते हैं खेलते हुए अगर किसी बॉडी पार्ट में जल जाता है तो तुरंत वो पार्ट हमें पानी के नीचे पकड़ लेना है, ठंडे पानी के नीचे। उसके बाद हमें तुरंत शहद लगा लेना है। शहद जो होता है जलन तुरंत कम कर देता है, बिल्कुल एक मिनट के अंदर जलन कम करने में शहद काफ़ी बेस्ट रिजल्ट देता है। ज़्यादा जलन हो रही तो थोड़ी देर के लिए एक पॉट में पानी लेना है, उसमें आइस क्यूब डीप कर देने हैं और आइस क्यूब वाले पानी में हमारा जला हुआ पार्ट उसमें डिप कर देना है, तो जलन कम करने में इसके भी बेस्ट रिजल्ट मिलते हैं। टिप नंबर फोर, रात में अचानक से पेट दर्द बढ़ जाता है, हम सो भी नहीं पाते हैं, ऐसे सिचुएशन में एक गिलास पानी लेना है, उसमें एक स्पून सौंफ मिला दें और दो पिंच हींग मिला दें और एक पिंच इसमें सेंधा नमक या काला नमक ऐड कर देना है। इसे बिल्कुल एक मिनट के लिए उबाल लेना है, छान लेना है और सीप सीप करके इसे पी लेना है, तो तुरंत पेट दर्द में आराम मिल जाता है। टिप नंबर फाइव, रात में अचानक से दांत दर्द होता है, मसूड़ों में दर्द होने लगता है। ये दर्द इतना खतरनाक होता है कि जैसे कि किसी ने बॉम्ब लगाया है। तो बिल्कुल सिंपल सा घरेलू उपाय करना है। एक गिलास पानी लेना है, उसमें फिटकरी का एक छोटा टुकड़ा लेना है और पानी में दो तीन राउंड घुमा लेना है। फिटकरी मतलब मराठी में उसे तुरटी भी कहा जाता है। तो ये जो पानी होता है इसे कूला कर ले। एक गिलास पानी से कुला करेंगे तो तुरंत दांतों में, मसूड़ों में एक खिंचाव सा आने लगता है, रेडनेस, सूजन कम हो जाती है और दर्द तुरंत कम करने में इसके बेस्ट रिजल्ट मिलते हैं। अगर आपके पास फिटकरी अवेलेबल नहीं है, रात में अगर आपके पास नहीं भी है, तो एक गिलास पानी में आप रेगुलर का जो भी नमक होता है वो ऐड कर देना है, उससे कुला कर देना है, तो उससे भी आराम मिलता है।
कूला करने के बाद आपको एक लौंग लेना है। लौंग तो हमारे घर में हमेशा अवेलेबल होता है, उसे दांतों में चबा लेना है। चबाने के बाद वो जो पेस्ट होता है वो हमें जिस दांत में या मसूड़ों में दर्द हो रहा है वहाँ पर पकड़ के रखना है। उसका जैसे भी रस हमारे दांतों पर, मसूड़ों पर गिरता है तो सूजन, रेडनेस कम करने में, दर्द कम करने में इसके तुरंत अच्छे रिजल्ट मिल जाते हैं। टिप नंबर सिक्स, अचानक से दिन भर में कुछ काम करते हैं तो इतना सर दर्द होने लगता है कि हमें आगे के काम सूझते नहीं है। तो ऐसे सिचुएशन में घर में सिंपल सा एक उपाय करना है। कई लोगों को आदत होती है कि तुरंत गोली मंगा लेते हैं और ले लेते हैं, तो बिल्कुल कम समय में उसके रिजल्ट भी मिल जाते हैं, लेकिन बाद में इसके साइड इफ़ेक्ट भुगतने पड़ते हैं। गोली लेने की आदत काफ़ी बुरी होती है। बिल्कुल सिंपल सा घरेलू उपाय, उसके लिए एक स्पून अजवाइन लेनी है, एक गिलास गर्म पानी बना लेना है और अजवाइन गर्म पानी के साथ निगल लेनी है। बिल्कुल पाँच से दस मिनट में आपको तुरंत आराम मिल जाता है, सर दर्द आप भूल जाएंगे। दूसरा और एक उपाय करना है, जब भी सर दर्द करता है तो हमारा ये जो थंब और इंडेक्स फिंगर है इसके एग्जैक्ट बीच में यहाँ पर हमें प्रेशर देना है। एक एक मिनट के लिए अच्छे से प्रेशर, प्रेशर देना है, दर्द होना चाहिए। दोनों हाथों में इस प्रकार से आप प्रेशर देंगे तो दर, सर दर्द दूर करने में इसके विद इन वन मिनट में आपको बेस्ट रिजल्ट मिल जाते हैं। टिप नंबर सेवन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बहुत से लोगों में ये प्रॉब्लम रात में ही क्रिएट होती है, नींद में नस पर नस चढ़ना, पैरों में क्रैम्प आना, ये काफ़ी दर्दनाक होता है, हम हिल भी नहीं पाते हैं। तो ऐसे सिचुएशन में अगर आपके राइट लेग में ये प्रॉब्लम क्रिएट होती है तो लेफ्ट हैंड के मिडल फिंगर के नेल्स के एग्जैक्ट नीचे यहाँ पर आपको प्रेस करना है, अच्छे से दबाव देना है। एक मिनट के लिए आप ये कर लेते हैं तो तुरंत आपकी नस पर नस जो चढ़ी है वो खुल जाती है और क्रैम्प निकल जाता है। अगर आपके लेफ्ट लेग में ये प्रॉब्लम क्रिएट होती है तो राइट हैंड के एग्जैक्ट मिडल फिंगर के नेल्स के नीचे आपको इस प्रकार से प्रेशर करना है एक मिनट के लिए, तुरंत आराम मिलेगा। टिप नंबर एट, किसी को हार्ट अटैक आ रहा है, पूरी बॉडी में पसीना आ रहा है, चेस्ट पेन हो रहा है, तो ऐसे सिचुएशन में बिल्कुल एक सिंपल सी ट्रिक करनी है। ये ट्रिक मरीज को अस्पताल तक पहुंचाने के लिए वक्त दे देती है, उसकी जान बच जाती है। उसके लिए आपको सिंपल सा एक उपाय करना है। मरीज के स्मॉल फिंगर के एग्जैक्ट नेल्स के साइड में, नेल्स के नीचे यहाँ पर ब्रेक लगा देना है, सुई से या सेफ्टी पिन से, थोड़ा सा खून बाहर आना चाहिए। तो ये जो ये जो ट्रिक होती है उसे अस्पताल तक पहुंचाने के लिए वक्त दे देती है, उसकी जान बच जाती है। ये सभी एट जो टिप्स मैंने आपको बताई है सबके काम आने वाली है। तो अगर आप ये उपाय करते हैं, आपको थोड़ा सा भी अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं तो मुझे ज़रूर बताना है। स्वस्थ रहे, मस्त रहे, हेल्दी रहे। Thank you so much.